नमस्ते दर्शकों, मैं सुनीता पाहुजा, भारतीय उच्चायोग मॉरिशस में द्वितीय सचिव हिंदी एवं संस्कृति के पद पर आपके समक्ष आज प्रस्तुत हूँ Akshay Dhara की इस कड़ी में। और आज की हमारी मेहमान हैं श्रीमती सविता तिवारी जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत धन्यवाद।
वैसे तो सविता तिवारी जी एक जाना माना नाम भी हैं और जाना पहचाना चेहरा भी मॉरिशस में, फिर भी आपको इनका परिचय देते हुए बताना चाहूँगी कि एक लेखिका भी हैं, पत्रकार भी हैं, वेबिनार में भाग तो लेती ही हैं, बहुत से वेबिनारों का आप संचालन भी करती हैं। देश विदेश में जितने भी विद्वान हिंदी की या अन्य भाषाओं की और संस्कृतियों की सेवा में कार्यरत हैं, उनके आप साक्षात्कार लेती हैं ताकि उनके कामों के बारे में भी सारे विश्व को पता चले। हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं इस मंच पर और बताते चलें कि लेखों की बात करें, लेखन की बात करें तो आप कविता, कहानी, लघु कथाएं, निबंध आदि तो लिखती ही हैं और जो आपके लेख होते हैं वो बहुत ही तथ्यपरक होते हैं, शोधपरक होते हैं और मौलिक तो होते ही हैं। और पत्रकारिता की बात करें तो आप भारत और मॉरिशस के अलावा फ्रांस, अमेरिका और इंग्लैंड की भी पत्रिकाओं के लिए लिखती हैं। साहित्य और पत्रकारिता के क्षेत्र में आपको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित भी किया जा चुका है। हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं एक बार फिर से। और आपने मॉरिशस में पदार्पण किया कहेंगे पंद्रह वर्ष पहले, जब आप विवाह के बाद यहाँ आई अपने पति आचार्य पूरन जी के साथ, और आपका आना यहाँ हुआ, लेकिन मॉरिशस को जैसे आपने अपना दूसरा घर बना लिया और यहाँ पर आपने Mauritius Bharat Bharat Mauritius digital platform की स्थापना की।
जी।
तो हमारे दर्शकों के साथ साझा करें कि इस मंच की स्थापना का विचार कैसे आया और इसके ज़रिए आप क्या-क्या कर पा रही हैं।
बहुत धन्यवाद सुनीता जी, इस कार्यक्रम में मुझे आमंत्रित करने के लिए। आपने एक बात बहुत अच्छी कही कि मैंने मॉरिशस को अपना घर बना लिया। महिलाओं के लिए वैसे भी दो घर कहे गए हैं, है ना, और दोनों ही घर उसके दिल से पूरे अपने होते हैं।
जी।
तो मेरे लिए भारत और मॉरिशस दोनों ही अपने हैं और इसीलिए विचार भी आया कि एक इस तरह के प्लेटफॉर्म की स्थापना की जाए जो इन दोनों देशों को और जोड़े।
जी।
जैसे एक महिला की कोशिश होती है कि उसके मायके और ससुराल वालों में बहुत प्रेम रहे, <laughs> तो बस उसी का आप इसे एक्सटेंशन मान सकती हैं कि उसी के ख्याल से इन दोनों देशों के बीच सांस्कृतिक संबंधों को मजबूत करने के लिहाज से भी और मुख्य रूप से जिनको प्लेटफॉर्म नहीं मिलता है, बड़े लेखक हैं, बड़े साहित्यकार हैं, संस्कृति कर्मी हैं, इनके लिए बहुत प्लेटफॉर्म है। बट एक आम जनता है, आम बच्चे हैं, विशेष रूप से बच्चों के लिए हम बहुत कार्य करते हैं, उनको प्लेटफॉर्म नहीं मिलते हैं।
जी, जी, जी।
तो उनको प्लेटफॉर्म देने के लिए, क्योंकि बच्चे ही भविष्य हैं, ये कहते तो हैं हम, लेकिन इसको हम आ, एक उस पर साकार रूप नहीं उतार, हाँ, तो बस यही विचार के साथ हमने इस प्लेटफॉर्म की शुरुआत की थी 2020 जनवरी में।
जी। साकार रूप देने में कहीं चूक जाते हैं।
और मॉरिशस के माननीय राष्ट्रपति श्री पृथ्वीराज सिंह रूपन जी को हमने एक मोमेंटो देकर उनके ही कर कमलों से कह सकते हैं हम कि इसकी शुरुआत की थी हमने रेजवी में। और फिर हमने फरवरी में एक कार्यक्रम किया था आ, हमारे लालोरा में। पहला कार्यक्रम Bharat Mauritius digital platform का था, जिसमें माननीय राष्ट्रपति स्वयं उपस्थित हुए थे और हमारी भारतीय उच्चायुक्त श्रीमती नंदिनी सिंगला जी भी उसमें उपस्थित थीं और हमारे शिक्षा मंत्री उपस्थित थीं।
जी।
और वो पहला कार्यक्रम था, उसके बाद मार्च में लॉकडाउन लग गया, है ना।
जी।
तो हमने कहा कि ये पहला कार्यक्रम हो, आप क्या कर सकते हैं, तो फिर हम इसे ऑनलाइन ले गए, क्योंकि पूरा विश्व अपने कार्यक्रम ऑनलाइन ले गया था।
जी।
तो फिर हमने ऑनलाइन कार्यक्रम शुरू किए और बच्चों से हमने, बच्चों के साथ हमने बहुत सारे कार्यक्रम किए, उनसे भारत के बारे में पूछा कि क्या जानते हो, और छोटे-छोटे।
जी।
और हमारी मुख्य कोशिश Bharat Mauritius digital platform पे ये रहती है कि हमारा कोई भी कार्यक्रम बोरिंग ना हो, क्योंकि क्या होता है कि हम जैसे साहित्य कार्य के कार्यक्रम करते हैं, संस्कृति के कार्यक्रम करते हैं, भारी भरकम हो जाते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। <laughs> जी।
तो हमारा सबसे मुख्य उद्देश्य ये रहता है कि बोरिंग बिल्कुल ना हो।
नहीं, मैंने आपके जितने भी कार्यक्रम देखे हैं बहुत ही सुरुचिपूर्ण ढंग से आयोजित भी किए जाते हैं और आप उन्हें संचालित भी करती हैं।
जी, बहुत धन्यवाद। आपका प्रेम हमें, उच्चायोग का प्रेम हमें सदैव मिलता रहता है। तो उसी के साथ हमने ये कार्यक्रम शुरू किए। मॉरिशस के लेखकों के साथ हमने लिटरे द लिटरेचर शो शुरू किया उस पर, जिस पे हमने मॉरिशस के बहुत सारे लेखकों को भारत के लेखकों से, भारत के जो प्रकाशक हैं उनसे जोड़ा।
जी, जी।
और मुझे बहुत ही खुशी होती है ये कहते हुए कि कई लेखक हैं जिन्होंने भारत से अपनी किताबें पब्लिश करवाई हैं उसके बाद, और जो हमारे कार्यक्रम से जुड़े थे और नहीं भी करवाई है तो उनकी किताबें भारत में बहुत पढ़ी गई हैं।
जी, जी। जी।
और कई भारतीयों की किताबें हैं जो मॉरिशस में उस कार्यक्रम के माध्यम से पढ़ी गई हैं। हम मॉरिशस में हमने नंदा पवाड़े जी को बुलाया था, सेडले असोन को बुलाया था, पॉल चॉय को बुलाया था, टिम सिलैरी को बुलाया था। भारत से हमने गीत चतुर्वेदी जी को हमने अपने कार्यक्रम में बुलाया था और गीतांजलि श्री के साथ हमने कार्यक्रम किया था जो नोबेल प्राइज़ विनर हैं।
जी, जी, क्या
और बहुत सारे ऐसे कार्यक्रम किए हमने। और फिर हमने धीरे धीरे इसको अलग-अलग बच्चों के साथ भी कार्यक्रम किया, जैसे रंगमंच कि जो मॉरिशस के बच्चे हैं उनके साथ हमने एक ऑनलाइन कार्यक्रम किया।
जी, जी।
तो दो साल हमारे उसी में बहुत चले और अब हम ज़मीन पे
जी, जी। ये बिल्कुल ऐसा ही है जैसे अ, हमारी उच्चायुक्त महोदया कहती हैं ना कि हम वो राजदूत हैं जो आते हैं और चले जाते हैं, लेकिन अब आप इस देश में बस गई हैं तो बिल्कुल आप वो अ, काम कर रही हैं जो राजदूत करते हैं और मैं समझती हूँ कि ये काम चलता ही रहेगा।
जी। जी। हाँ।
मेरी शुभकामनाएं भी हैं।
बहुत धन्यवाद।
और अ, मुझे ध्यान आ रहा है कि उन्हीं के कहने से उन्होंने एक बार मंच से कॉमिक्स की बात की थी, तो आपने उस कार्यक्रम के तुरंत बाद ही कॉमिक्स मंगवा कर अपने बच्चों में उनका वितरण किया था।
जी। बंटवाई थी। जी।
जी।
तो मैं इन चीज़ों में बहुत मानती हूँ कि एक जो लोग हैं, एक आदमी कुछ नहीं कर सकता, विचार सबकी तरफ से लिए जा सकते हैं और वो विचार बहुत अच्छा था, अनुकरणीय था, उसे किया जाना चाहिए था और तुरंत किया जाना चाहिए।
बिल्कुल। जी। तुरंत किया आपने। <laughs> जी।
और हो सकता है वो विचार मुझे कभी नहीं आता, लेकिन मैम ने कहा तो मुझे लगा कि ये ज़रूर इस जो ये विचार है, इस ये एक इम्पैक्ट करेगा। मतलब ऐसे नहीं होने चाहिए कि जो हमारे विचार आते हैं जिनका कोई इम्पैक्ट ना हो, ऐसे होने चाहिए जिनका वास्तव में इम्पैक्ट हो, जिसका कुछ असर हो ज़मीन पे।
जी। हम्म, हम्म। जी, जी।
तो इसीलिए मैंने उसे तुरंत इस, लागू किया कि
और बच्चों में उस तरह के, बच्चों के हाथों में उस तरह की कॉमिक्स आएंगी तो वो चित्र भी देखते हैं और चित्र बच्चों को बहुत लालायित करते हैं कि वो पढ़ें उसे, और पढ़ना फिर भाषा को समझना, चाहे उसे व्याकरण की दृष्टि से कहें या उनका जो शब्द भंडार है वो भी समृद्ध होता है और निश्चय ही वो अपनी संस्कृति से तो परिचित होते ही हैं जब वो उन कॉमिक्स के माध्यम से कहानियाँ पढ़ते हैं तो।
हाँ। हाँ। जी। वो कॉमिक्स पढ़ने के बाद तीन चार बच्चों ने कहानियाँ, कविताएं लिखी और वो कविताएं मैंने उन पत्रिकाओं को भेजी और उन्होंने उन्हें प्रकाशित किया।
अरे वाह! बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
तो ये कहीं ना कहीं हमें लगता है कि हमने सच में कुछ अच्छा काम किया है, कुछ इम्पैक्टफुल, असरदार काम किया है, है ना?
जी, जी। मैं कहूँगी नर सेवा नारायणी सेवा जैसा काम हो गया है कि आप बच्चों के माध्यम से जो मानवता की अ, सेवा कर रही हैं, क्योंकि जब हम, जैसा कि आपने कहा कि बच्चे भविष्य होते हैं, तो जब हम बच्चों में कुछ इन्वेस्ट करते हैं तो निश्चित ही हम अपने समाज को समृद्ध बनाते हैं, अपने भविष्य को भी बहुत उज्जवल बनाते हैं।
<laughs> जी। हाँ। जी। हम्म। बिल्कुल।
बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, बधाई भी इन सब कामों के लिए।
धन्यवाद।
और क्योंकि हमने बात की उच्चायुक्त महोदय की, तो मुझे याद आया कि आपके यहाँ हम बसंत पंचमी के अवसर पर एक दिन आए थे जब आपकी सुलभ संस्कृत कक्षाओं का उद्घाटन था, अगर मैं ठीक याद कर रही हूँ तो वो कक्षाएं भी आपने कैसे शुरू की और उनके माध्यम से आपके पास जो छात्र छात्राएं आ रहे हैं, मैं समझती हूँ छात्र छात्राओं के माता पिता भी आते हैं और संस्कृत सीखते हैं, थोड़ा सा हमारे दर्शकों के साथ साझा करें।
जी। बिल्कुल। हम्म। जी। जी, आपने जैसे कहा कि हमें यहाँ पंद्रह वर्ष हो गए हैं मॉरिशस में, और जब आप, मैं एक बहुत ही एग्जाम्पल दे के समझाना चाहूँगी कि गूगल पे आप जब कुछ सर्च करते हो तो उसके कुछ रिज़ल्ट आते हैं, तो उनमें अगर आपको रिज़ल्ट नहीं मिलते हैं तो आप कुछ और शब्द लिखकर उस रिज़ल्ट को खोजने की कोशिश करते हो, तो उसे इम्प्रोवाइजेशन कहते हैं अंग्रेज़ी में।
जी, जी। जी।
तो वो हमने बहुत किया। हम हिंदी के लिए काम करते थे, बहुत काम करते थे हम, लेकिन हमें लगता था कि कहीं ना कहीं रिज़ल्ट वो नहीं आ रहा है जो हम चाहते हैं। तो कहते हैं ना, नाक को ऐसे पकड़ो या ऐसे घुमा के पकड़ो, तो वही हमने किया कि संस्कृत के माध्यम से हम कोशिश करके देखते हैं।
<laughs> जी। हम्म, हम्म।
तो अगर हिंदी के माध्यम से हिंदी नहीं पढ़ना चाह रहे हैं तो संस्कृत के माध्यम से आप उन्हें बहुत अच्छे से पढ़ा सकते हो, है ना?
बिल्कुल, बिल्कुल। और लिपि तो वही है, देवनागरी लिपि से ही आप परिचित हो जाते हैं।
लिपि वही है। और एक चीज़ हमें बहुत ज़रूरी तरह से मानने की ज़रूरत है कि हिंदी मॉरिशस की आ, किसी की भी भाषा नहीं है। भोजपुरी यहाँ की भाषा है। कई लोग हैं जो भोजपुरी मातृभाषा है, तमिल मातृभाषा है, तेलुगु मातृभाषा है, मराठी मातृभाषा है, लेकिन हिंदी किसी की मातृभाषा नहीं है। और ये जो चारों पांचों भाषाओं का मैंने अनु दिया है, ये एक भाषा से जुड़ती है जो है संस्कृत, है ना?
जी, जी, बिल्कुल।
तो आप जब संस्कृत पढ़ा रहे हो तो आप सिर्फ हिंदी को नहीं पढ़ा रहे हो, आप तमिल को भी, हाँ, जित, जितनी भी भाषाएं हमारी उन सभी को बढ़ा रहे हो।
सभी भारतीय भाषाओं को पोषित कर रहे हैं। बहुत बहुत सुंदर विचार है।
और क्योंकि जब मेरा जो मोड ऑफ कम्युनिकेशन होता है वो अंग्रेज़ी और हिंदी होता है, तो इस कक्षा के माध्यम से कई माता पिता कहते हैं कि उनके बच्चों के संस्कृत तो स्कूल में है नहीं, लेकिन हिंदी में मार्क्स बहुत अच्छे हो रहे हैं उनके।
जी। अच्छा।
और संस्कृत एक ऐसी भाषा है कि कल वो ऑस्ट्रेलिया चले जाएं बच्चे, फ्रांस चले जाएं, लेकिन संस्कृत के माध्यम से अपनी सनातन संस्कृति से जुड़े रहेंगे।
जी, जी। और इसका मनोवैज्ञानिक भी बहुत प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जब आप संस्कृत सीखते हैं तो कहीं ना कहीं आपकी स्मृति में भी सुधार होता है।
प्रभाव है, हाँ, वो बहुत सारी चीज़ें हैं।
हम्म।
संस्कृत पे हम अगर बात करें तो हम दो घंटे बात कर सकते हैं कि संस्कृत के क्या-क्या प्रभाव हैं एक व्यक्ति के जीवन पर, एक बच्चे के जीवन पर।
जी, जी। हम्म, हम्म।
साइंटिफिक जो प्रभाव होते हैं कि उसकी याददाश्त बढ़ जाती है और शार्प हो जाता है माइंड, वो बहुत सारी चीज़ें हैं और वो चीज़ें हम हमसे हमारे जो बच्चे हैं वो शेयर करते रहते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। स्मरण शक्ति बहुत। जी, जी। और मॉरिशस में तो मैंने देखा कि जहाँ जहाँ पर भी पूजा होती है, सभी छोटे बड़े सभी मंत्रों का उच्चारण करते हैं और उस पूजा में शामिल भी होते हैं।
जी। हाँ, तो उसमें भी हाँ जी।
तो आप जब बच्चों को सिखाती हैं संस्कृत, तो मैं समझती हूँ कि वो उन मंत्रों का अर्थ जान पाते हैं, समझ पाते हैं। तो जब वे उच्चारण कर रहे होते हैं तो जानते हैं कि वो क्या बोल रहे हैं, तो उसका शायद प्रभाव हमारी बुद्धि पर, हमारे अवचेतन मन पर और अधिक पड़ता होगा, मैं समझती हूँ।
हम्म। क्या बोल जी। हाँ, तो उसमें मैं बताना चाहूँगी कि हम अपनी क्लासेस ऑनलाइन लेते हैं आज भी, क्योंकि पूरे मॉरिशस भर से बच्चे जुड़े हैं। और जब को, कोविड काल ख़त्म हुआ तो हमने सोचा था उसको मंदिर में ऑर्गेनाइज़ करेंगे, बट सबने कहा कि हम नहीं आ पाएंगे, कोई पॉम्पलेमूस रहता है, कोई साउथ में सूरीनाम रहते हैं, बहुत चारों तरफ हमारे बच्चे फैले हुए हैं, फ्लाक से हमारे बच्चे जुड़े हुए हैं। तो फिर हमने ये निश्चय किया कि इसे ऑनलाइन रखा जाए और उसमें हम एक बहुत अच्छी चीज़ करते हैं कि मैं टाइप करती हूँ, रोमन में टाइप करती हूँ और संस्कृत में ऊपर लिखा होता है, नीचे मैं रोमन में टाइप करती हूँ, क्योंकि कई छोटे बच्चे हैं वो तमेव माता च पिता त्वमेव, ये मंत्र भी तमेव माता त्वमेव माता है वो, उसका भी गलत, क्योंकि वो सुन, हाँ, क्योंकि वो सुन के सीखा है उसने, देख के पढ़ के सीखेगा तो शुद्ध उच्चारण कर पाएगा।
हम्म, तो वो उच्चारण को शुद्ध रखने के लिए। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
तो इसलिए मैं लिखती हूँ, फिर मैं उनको बोलती हूँ क्या लिखा है पढ़ो।
जी।
तो कई बार बहुत हमारी क्लासेस मैं हमेशा कहती हूँ कि बोरिंग नहीं होती है और बच्चों के साथ तो बिल्कुल ही नहीं होती है।
जी।
तो बहुत अच्छा अच्छा बच्चों ने शिव तांडव स्तोत्रम सीखे हैं, हमारे बच्चों ने श्री सुक्तम सीखा। आपने जब कहा कि बसंत पंचमी पे आप आई थी तो बच्चों को आपने सुना होगा नील सरस्वती मंत्र बहुत ही सशक्त मंत्र है, उसका शुद्ध उच्चारण के साथ पाठ करते हैं बच्चे।
जी। जी, जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल, देखा हमने, सुना।
तो यही हमारी कमाई है, हम कहते हैं कि मॉरिशस हमारी कर्म भूमि है और ये बच्चों के मुंह से हमारे संस्कृत के स्तोत्र सुनना ये हमारी कमाई है।
<laughs> बहुत बहुत बड़ी उपलब्धि भी है।
जी।
<laughs> जी, और आप संस्कृति के लिए भी, संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए मैंने देखा आप कुछ संगीत का भी शिक्षण यदा कदा जब आपको समय मिलता है तो आप उस पर भी ध्यान देती हैं, थोड़ा सा बताएं उसके बारे में।
जी। हाँ जी, ये भी काम हम जो करते हैं वो बच्चों के साथ करते हैं, क्योंकि मुझे निजी रूप से लगता है कि बड़ों के साथ बड़ी समस्याएं हैं, है ना।
जी। <laughs> जी।
बड़ों का कहीं ना कहीं ईगो आ जाता है, हम बड़े हैं, हम व्यस्तता भी रहती है और हाँ, और बच्चों बड़ों का है ना, क्योंकि इतना सारा जीवन देखा है, इतने सारे दुख दर्द झेले हैं, तो वो कहीं ना कहीं हमको शेप कर देते हैं।
जी, व्यस्तता भी रहती है, बच्चों को हम जिधर मोड़ते हैं मुड़ जाते हैं वो लोग।
बच्चों के साथ वो समस्या नहीं होती है।
जी, जी।
तो ये भी काम मैं जो संगीत का आप कह रहे हैं बच्चों के साथ करते हैं। कोई संडे होता है जब सब कुछ फ्री होता है, कोई त्यौहार नहीं होता, सब छुट्टी है, एग्ज़ाम नहीं है बच्चों के, तब हम जुटते हैं मेरे घर पे ही। कई बच्चे हैं जो ढोलक बजाते हैं बहुत अच्छा, जिन्होंने ढोलक की, तबले की इनकी शिक्षा ले रखी है, लेकिन उनकी प्रैक्टिस नहीं हो पाती, तो उनको हम बुलाते हैं।
जी।
कई बच्चे हैं जो मजीरा सीखना चाहते हैं और कोई मजीरा बहुत अच्छा बजाता है, कोई हारमोनियम बजा रहा है, तो वो सब बच्चे हम जुड़ते हैं, कोई गाता है, कोई बजाता है, और ऐसे हम प्रैक्टिस करते हैं।
जी, जी।
और फिर उसका परफॉर्मेंस हमारे पूजाओं में होता है, जब पूजाएं होती है तो वो हम परफॉर्मेंस करते हैं, लेकिन उसको पॉलिश हम इन जो घर पे हमारी क्लासेस होती हैं, जब हम जुड़ते हैं संगीत के लिए, उसमें होती है। और वो बहुत आनंद वाली होती है, जो कहते हैं ना बड़ों के लिए भी, क्योंकि पेरेंट्स भी आते हैं तो वो पीछे बैठ जाते हैं, बोलता है कि ये हमारे लिए मेडिटेशन जैसा है, एक डिटॉक्स हो जाते हैं, ज़िंदगी भर की जितनी समस्याएं हैं वो भूल जाते हैं हम जब बच्चों।
जी, जी। <laughs> जी। बिल्कुल, संगीत का तो ये काम ही है कि हमें दुख दूर दुख से दूर कर दे एकदम।
हाँ। हाँ, और बच्चे ही बजाते हैं, बच्चे ही गाते हैं, सब आनंद के साथ, उन पे कोई रोक टोक नहीं होती है। उनको बोलते हैं तुम बताओ कौन सा गाना गाना चाहोगे, तो वो खुद अपने YouTube से ढूंढ के लाते हैं गाने कि मुझे ये सीखना है।
हुँ, हुँ।
तो ये हमारी मतलब डिटॉक्स टाइम भी होता है, मेडिटेशन टाइम भी होता है, म्यूज़िक टाइम भी होता है हम सब के लिए।
हुँ, हुँ। <chuckles> जी, जी, जी।
जी।
और म्यूज़िक टाइम के साथ-साथ एक रीडिंग टाइम भी है जिसके लिए आपने अ, पुस्तकालय की स्थापना शुरू की है, बनाना शुरू किया है।
जी। जी। जी, जी, जी।
थोड़ा-सा बताएँ ताकि हमारे दर्शकों में से जो भी चाहें आपके पुस्तकालय में आएँ और उसका लाभ उठा पाएँ।
जी। हाँ, ये मैं सभी से कहना चाहूँगी, हमारे जितने भी दर्शक हैं वो हमारी संस्कृत क्लास से भी जुड़ सकते हैं, और हमारी जो सुलभ लाइब्रेरी है जो लालोरा में शिव शक्ति मंदिर के प्रांगण में है, उसमें आप लेकर आइए बच्चों को। और बच्चों को अगर आपने ये संस्कृति और ये दिया है तो ये उनके लिए हमेशा रहेगा। पैसे, घर, ज़मीन जायदाद उनके साथ रहे ना रहे, ज्ञान हमेशा रहता है।
बिल्कुल।
तो लाइब्रेरी की बात ऐसी है कि कुछ एक किताबें हैं जो मेरे पास थी, मेरे पति के कलेक्शन में थी धार्मिक किताबें। वो बच्चे आते थे तो देखते थे उनको, हमारी टेबल पे ही रखी हुई थी, इतनी सारी नहीं थी कि एक लाइब्रेरी बन जाए, बट फिर वो कोई ना कोई आके हमें दे गया, एक दो लोगों ने हमें आके दे दी कि आपके यहाँ पढ़ते हैं, आप पढ़ते हैं तो ये ले लीजिए। तो उसी से ये ख्याल आया। फिर हमें उच्चायोग से भी कई किताबें हमें डोनेशन में मिली हैं, उसके लिए हम आपके आभारी हैं।
और भी पुस्तकें हमने मंगवाई हैं, हम शीघ्र ही उन्हें आते ही आप तक पहुंचाएंगे।
जी। हमें इंतज़ार रहेगा उन पुस्तकों का।
जी, जी, जी।
तो फिर ऐसे करते करते लोगों ने अपने आप से देना शुरू किया कि हमने एक जगह बना दी है जहां उनको किताबों को एक जगह रखा है। और जो हमारी म्यूज़िक क्लासेस होती हैं और जब मंदिर में पूजा भी होती है तो भी बच्चे हमारे घर पे ही बैठे रहते हैं, उनके लिए वो ठिकाना है, एक हमारा कमरा है जिसमें लाइब्रेरी है।
जी हाँ। बहुत।
और मेरे स्वयं के दो बच्चे हैं तो उनका एक टोली बनी हुई है, उन्होंने अपनी टोली को अपने आप से नाम दे रखा है शिव शक्ति सेना, बच्चों ने ही।
<laughs>
और वो सब एक जगह बैठे रहते हैं और किताबें अपने आप से पढ़ते हैं, घर ले जाते हैं, लाते हैं।
हम्म।
और ये अच्छी बात है कि वो ले जाते हैं, कई बार वो नहीं पढ़ते हैं बट उनके पेरेंट्स पढ़ते हैं।
माता पिता पढ़ते हैं।
मैंने कहा किसी ने तो पढ़ा, बच्चे के माध्यम से बड़े तक बात गई।
<laughs> जी हाँ। बात सदुपयोग होने की है ना कि सदुपयोग हो रहा है उनका, ये बहुत अच्छी बात है।
और संस्कृत, हाँ, और संस्कृत क्लास में भी यही चीज़ है कि ये जो मंत्र हमने सिखाए हैं ये सिर्फ बच्चों को नहीं आते हैं, मैं देखती हूँ उनके माता-पिता भी गाते हैं पीछे से।
माता पिता भी <laughs> जी।
मैंने कहा आपने कब सीखा? मतलब हमने ये पीछे से सुन सुन के सीखा।
<laughs> जी।
हाँ, जब बच्चे बैठे रहते हैं क्लास में तो वो पीछे बैठे रहते हैं, बोलते हैं हम सुनते हैं कि हम चाहे किचन में खाना बना रहे हों या कुछ कर रहे हों तो हम शांति रखते हैं ताकि हमें भी सुनाई दे।
हम्म। सुन जी। सुनाई दे।
तो बोलते हैं आपकी आवाज़ हम कहीं पर भी पहचान जाते हैं। <laughs>
<laughs> जी, जी।
तो
और इसी प्लेटफॉर्म के माध्यम से मैंने बहुत से आपके अ, मंदिर में त्योहारों का भी आनंद लिया है।
हम्म। जी।
तो आपके यहाँ बहुत अच्छे से, बहुत ही विधिपूर्ण ढंग से, पूरे रीति रिवाज के साथ सब त्यौहार मनाए जाते हैं।
जी।
थोड़ा सा उन त्योहारों के बारे में बताएं।
जी हाँ, ये त्यौहार का जो काम है ये मेरे पति देखते हैं, आचार्य पूरन तिवारी जी। हमारी टीम है हम दोनों की।
जी, जी।
वो, वो पूजाएं करते हैं, पूजाओं में बच्चे आते हैं और बच्चों को मैं पकड़ के सिखाती हूँ।
संस्कृत सिखाते हैं।
<laughs> तो ये हमारी एक टीम की तरह हम काम करते हैं।
जी।
तो पूजाओं में आ, हमारे यहाँ जो विशेष रूप से पूजाएं होती हैं, जो भी जितने भी हमारे सनातन संस्कृति के त्यौहार हैं वो सब मनाए जाते हैं।
जी।
लेकिन उसमें एक जो हमें विभिन्न बनाती है दूसरे मंदिरों से या दूसरे जो आयोजन है उनसे, कि हमारे यहाँ सब कोई पार्टिसिपेट करता है, चाहे वो जल चढ़ा रहा हो या भजन गा रहा हो या कुछ भी कर रहा हो, उसमें सब एक एक पर्सन का पार्टिसिपेशन हम करते हैं। और हम उत्सव धर्मी हैं, मैं खुद उत्सव धर्मी हूँ। मुझे उत्सव में जैसे हमारे त्यौहार होते हैं उसमें नाचना होना चाहिए, भजन होने चाहिए।
देखा मैंने गरबा में आपको बहुत सुंदर नृत्य करते हुए।
हाँ, गरबा में मैं खूब मतलब साल भर की मेरे जितने भी नाचने का जो मन करता है मेरा बहुत बार, तो उसका मैं पूरा नृत्य का पूरा आनंद उठा लेती हूँ गरबा में।
जी।
तो हम उत्सव धर्मी हैं, तो हम उत्सव के रूप में हर त्यौहार मनाते हैं, चाहे राम जन्मोत्सव हो, कृष्ण जन्माष्टमी हो, हमारे यहाँ झूला लगता है, उसके चारों तरफ ऐसा कोई नहीं होता जो बैठा होता है कुर्सी पे, हम सबको खड़ा कर लेते हैं।
जी, जी। जी।
और हमारे यहाँ नहीं है कि ऐसे ही गरबा करना है, कोई स्टेप्स फिक्स नहीं है।
हुँ।
तो उसमें क्या होता है, दूसरे थोड़ा कॉन्शियस हो जाते हैं कि हमें ये स्टेप्स आती नहीं है, अच्छे नहीं लगेंगे, हम ऐसे ही नाचते हैं आनंद के रूप में जैसा आता है, तो सब जुड़ पाते हैं, बुजुर्ग बच्चे एक एक को पकड़ के उठा के मैं बोलती हूँ चलो चलो।
हुँ, हुँ। <laughs> जैसा। जी।
तो वो हमारे यहाँ हमें विशेष बनाती है। दूर दूर से लोग आते हैं, नहीं तो लालोरा कहाँ एक गांव है इतनी दूर, अ, बस।
जी, जी। दशहरे का त्योहार भी मैं समझती हूँ कि बहुत कम जगहों पर मॉरिशस में मनाया गया, लेकिन आपके यहाँ मुझे मौका मिला था।
हाँ हाँ, नहीं त्यौहार मनाया जाता है, ऐसा नहीं है कि नहीं मना, पहले बहुत दस पंद्रह साल
नहीं, वो रावण का पुतला जलाने वाली बात शायद मुझे बहुत कम जगह देखने को मिली।
कम जगह होती है, रावण का पुतला नहीं जलाया जाता, लेकिन हमारे यहाँ जो युवा हैं, जो बच्चे हमारे साथ जुड़े थे वो अब युवा हो गए हैं, तो वो खुद बनाते हैं, रावण का पुतला बनाते हैं, होलिका बनाते हैं, तो आर्टिस्टिक तरीके से बनाते हैं।
जी। <laughs> अरे वाह!
बोलते हैं कि इसकी मूछें थोड़ी बड़ी होनी चाहिए, तो उसमें भी हमारे यहाँ आनंद है।
<laughs>
रावण का पुतला बनाने में भी मूछें बनाई जाती हैं, उसका पिछली बार उसके एक तिल बना दिया था <laughs> बोलते हैं इसको तिल बना देते हैं।
जी। <laughs> तो ये भी बच्चों की एक जो सृजनात्मकता है उसमें कहीं न कहीं
हाँ, तो सब जुड़ जाते हैं बच्चे, जैसे कावड़ बनाते हैं तो युवा बनाते हैं, वो तो खैर मॉरिशस में सब जगह है। तो हमारे यहाँ सृजनात्मकता बहुत है उसमें।
हुँ। जी, जी।
और जो ये संस्कृति का हम संवर्धन की बात करते हैं, संरक्षण की बात करते हैं, तो संरक्षित की हुई चीज़ें ना म्यूज़ियम में पहुंच जाती हैं।
<laughs> जी।
तो हमने इसको संस्कृति को संरक्षित करने की कभी बात नहीं करी। हम कहते हैं ये बीज है, इस बीज को बचा बचाओ मत, बीज को बढ़ाने का एक ही उपाय है, उसे मिट्टी में डाल दो।
<chuckles> जी।
तो हम वो संस्कृति का जो बीज है वो हम बोते हैं चारों तरफ घूम घूम के, उसे बचाते नहीं हैं, हम उसे फेंक देते हैं मिट्टी में, तो वो पेड़ बन के हमारे सामने खड़ा है।
बिल्कुल, बिल्कुल। <chuckles> बहुत सुंदर विचार। जी। जी, जी।
आज
जी, और अभी अ, पिछले ही सप्ताह हमने होली मनाई, तो आप होली के बारे में थोड़ा-सा बताएँ कि वहाँ पर कैसा आनंद था, हुल्लड़ था होली का, क्या हंगामा था?
होली मनाई। हाँ जी, हाँ, होली मनाई। उससे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि मैं जितने भी मॉरिशस को लेकर आर्टिकल लिखती हूँ, जैसे हम अमेरिका में आपने इसका उल्लेख किया कि अमेरिका है, यूएसए है, भारत की पत्रिकाओं में लिखती हूँ, मैं उसमें जो भी लिखती हूँ मॉरिशस को लेकर लिखती हूँ।
जी। जी, जी।
शेयरिंग मॉरिशस मैं उसे कहती हूँ कि मैं मॉरिशस को साझा कर रही हूँ पूरे विश्व से।
ठीक है।
तो जब हमारे होली का कार्यक्रम होता है मैं उसे लाइव करती हूँ <laughs> मतलब जितना हम पूरे गांव का चक्कर लगाते हैं, सबसे पहले हमारे मंदिर से शुरुआत होती है होली की, भगवान पे रंग उड़ा के, चौटाल गा के, सदा आनंद रहे तेरे द्वारे, हम सब खेलें होली।
जी, जी। हुँ। अरे! जी।
तो ये गाकर हमारे द्वार से, हमारा घर भी जो है वो मंदिर के प्रांगण में ही है, तो वहीं से शुरुआत होती है मंदिर से। फिर हर एक घर पे जाया जाता है। ऐसा कोई घर नहीं है लालोरा का जिस दिन होली की टोली उनके घर नहीं पहुंचती है।
अरे!
घर बंद भी है तो उनकी दहली पे रंग डाल के आगे बढ़ा जाता है।
अरे! जी, जी।
तो इस तरह से होली मनाई जाती है और वो आ, हम कितने बजे निकलते हैं? ग्यारह बारह बजे अगर वर्किंग डे है तो ग्यारह बारह बजे सब छुट्टी लेकर आते हैं, निकलते हैं, शाम को सात आठ बजे घर पहुंचते हैं।
अरे वाह!
तो उतनी देर में मैं कोई पाँच सात कार्यक्रमों से जुड़ जाती हूँ।
अच्छा।
कई संस्थाएं हैं जो होली पे कार्यक्रम करती हैं, मैं ऑन द वे उन कार्यक्रमों से जुड़ती हूँ और उन्हें लाइव दिखाती हूँ मॉरिशस की होली।
ओह! मतलब केवल दहलीज़ों पर रंग नहीं बिखेरती हैं, पूरे विश्व में रंग बिखेर रही होती हैं।
हाँ, मैं मैं चाहती हूँ कि मॉरिशस की बातें सिर्फ एक कमरे में बैठ के ना करूँ, मॉरिशस को दिखाऊँ।
बिल्कुल, बिल्कुल। जी, कहीं न कहीं ये कार्यक्रम शुरू करने के पीछे मेरी भी यही मंशा रही कि मैं देखती हूँ मॉरिशस में अ, जैसे आपने कहा ना केवल हिंदी, ना केवल संस्कृत बल्कि जितनी भी भारतीय भाषाएँ हैं, उनके लिए बहुत काम हो रहा है, जो यहाँ के सामाजिक सांस्कृतिक संगठन है वो भी कर रहे हैं।
जी। बिल्कुल। हम्म हम्म।
हाँ, हमारे पास यहाँ मॉरिशस में महात्मा गांधी संस्थान है, वहाँ पर तो सभी भाषाओं के अ, विभाग हैं पूरे उन भाषाओं को समर्पित।
बिल्कुल।
तो इस तरह जब भाषाओं को लेकर, संस्कृति को लेकर इतना काम हो रहा है, लेकिन वो बाहर बहुत लोग नहीं जानते हैं, थोड़ा बहुत कहीं पता है, लेखकों को लोग जानते हैं, लेखन को जानते हैं, लेकिन वो कहते हैं ना कि जंगल में मोर नाचा किसने देखा।
हम्म। जानते हैं। किसने देखा?
तो यही उद्देश्य था, मैं समझती हूँ जिस उद्देश्य से मैं ये कार्यक्रम कर रही हूँ, आपसे बातचीत कर रही हूँ, वही उद्देश्य आपके जीवन में इस आपने प्लेटफॉर्म को स्थापित करके किया है कि हम लोगों को बताएं कि मॉरिशस कितना समृद्ध है इन सब दृष्टियों से।
जी। जी। हम्म।
तो बहुत अच्छा काम आप कर रही हैं और होली हमने अभी मनाई, महिला दिवस मनाया, तो मैं समझती हूँ हमने आपसे होली पर भी चर्चा की और एक महिला होने के नाते हम बता पा रहे हैं दुनिया को कि अगर हमारे अंदर जज्बा है कुछ करने का तो कोई बाधा हमारा मार्ग रोक नहीं सकती।
हम्म। मनाया। हम्म। हम्म।
फिर हम महिला हैं, पुरुष हैं, बच्चे हैं, बूढ़े हैं, बस इच्छा होनी चाहिए करने की, जिजीविषा होनी चाहिए जीने की, तो हम कुछ भी कर सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म। और मैं हमारे दर्शकों को ये भी बताना चाहूँगी, जब हम मॉरिशस शेयरिंग मॉरिशस की बात कर रहे हैं, हमने पिछले हफ्ते ही एक कार्यक्रम किया था बच्चों के साथ। मुंबई की जेसीबीएन स्कूल है, इंटरनेशनल स्कूल, उनके बच्चे और सुलभ संस्कृत क्लास के बच्चे, एक कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम था ऑनलाइन। तो उसमें उन बच्चों को इतना आश्चर्य हुआ ये जान के कि मॉरिशस में इतने मंदिर हैं, इतनी हिंदी बोली जाती है, मराठी, तमिल, तेलुगु का तो उन्हें पता ही नहीं था कि ये भी भाषाएं बोली जाती हैं।
अरे! तो
तो ये चीज़ें कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम के थ्रू होती हैं। और मैंने उन्हें ये भी बताया कि मॉरिशस के जो लोग हैं उनके लिए भारत बहुत दिल का देश है, लेकिन भारत सरकार तो मॉरिशस के लिए बहुत कार्य करती है, लेकिन भारत की आम जनता को मॉरिशस के बारे में बहुत सारी चीज़ें नहीं पता हैं। तो ये कल्चरल एक्सचेंज एक मौका होता है कि आम जनता को, विशेष रूप से बच्चों को, भारत के बच्चों को भी ये बताया जाए कि मॉरिशस में सनातन संस्कृति का ध्वज कितना ऊंचा है।
जी। बिल्कुल।
जी।
आप आए हमारे कार्यक्रम में, बहुत बहुत आभार। हम आपको बधाई भी देते हैं जो कार्यक्रम अभी तक आप कर पाई हैं कार्य, और आगे भी आपके कार्यक्रम बहुत सुचारू रूप से, बहुत सुरुचिपूर्ण ढंग से, बहुत हल्ले गुल्ले के साथ चलते रहें, उत्सव के साथ चलते रहें, जीवन में भी उत्सव जैसी खुशियाँ बनी रहें।
उत्सव के साथ। बनी रहे।
हमारे आपके सबके सभी दर्शकों के मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ। आभार व्यक्त करती हूँ एमबीसी का और एमबीसी की टेक्निकल टीम का भी कि उन्होंने हमारे इस कार्यक्रम में सहयोग दिया। बहुत बहुत आभार। नमस्कार दर्शकों।